दोस्तों नमस्कार, मैं हूं आशुतोष और आपके अपने चैनल Stellar Farming पे आपका स्वागत है। दोस्तों बकरी पालन में सबसे इंपॉर्टेंट रोल जो रखता है वो ब्रीडर होता है। तो सबसे पहला सवाल कि ब्रीडर कौन सा ब्रीडर इस्तेमाल करे अगर बिहार, उत्तर प्रदेश या कह लें उत्तर भारत के राज्यों में, तो कौन सा ब्रीडर रखना फार्म में ज़्यादा फायदेमंद है। अगर आप क्रॉस ब्रीड कर रहे हैं तो कौन सा ब्रीडर आपके लिए फ़ायदेमंद है, या अगर प्योर ब्रीड पे आप काम कर रहे हैं तो किस ब्रीड के साथ आप फार्मिंग करें तो ज़्यादा प्रॉफिटेबल होगा। तो तमाम तरह की जानकारी लेने के लिए हम पहुंच गए हैं बिहार के वैशाली में। अभी जिस युवा से मिलने वाले हैं उनके पास काफ़ी शानदार शानदार किस्म का ब्रीडर उनके पास है। लगभग पंद्रह की संख्या अभी इनके पास है, जिसमें बर बरबरा है, बत्तीसा का भी ब्रीडर इनके पास है, बीटल में क्रॉस ब्रीड में इनके पास ब्रीडर है, और सबसे शानदार की काफ़ी अग्रेसिव जो इनके पास जितने भी ब्रीडर हैं वो काफ़ी अग्रेसिव हैं। जैसा कि ये सामने भी देख रहे हैं, तो ये बीटल में क्रॉस ब्रीड पे इनका ब्रीडर है। इधर भी देख रहे हैं तो ये प्योर बरबरा है। तो ये वीडियो ब्रीडर पे ही फोकस रहने वाली है, तमाम तरह की जानकारी अभी आगे वीडियो में मिलेगी। तो आइए दोस्तों देर न करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। सर हमारे चैनल पे आपका स्वागत है।
जी, आपका भी मेरे फार्म पे स्वागत है।
अपना नाम और यहाँ का एड्रेस पूरा बताइए।
जी, मेरा नाम लक्ष्मी कुमार हुआ। एड्रेस वैशाली जिला में है, पातेपुर प्रखंड के जरुआ पंचायत के हरपुर हरी गांव में।
जी
चौधरी गोट फार्म के नाम से मेरा फार्म चलता है।
जी जी लगभग जो है इस ये बारे में टोटल हम जो देख रहे हैं ये टोटल आपका इसमें ब्रीडर ही रखा हुआ है।
जी
कौन कौन सा सर ब्रीडर इसमें है?
सर, ये बतीसा नस्ल का ब्रीडर है।
हाँ
जी, ये बरबरी का है।
हाँ
जी, ये भी बरबरी का है सर, वो भी बरबरी का है।
हम्म हम्म और ये ये जो सबसे काला वाला एग्रेसिव है ये क्या है?
जी, ये क्रॉस ब्रीड है, बीटल और सिरोही का क्रॉस ब्रीड है।
अच्छा, बीटल और सिरोही का क्रॉस ब्रीड है।
जी
एक बात सबसे पहले सवाल हम जो करते हैं कि जैसे ब्रीडर अगर बिहार के परिप्रेक्ष्य में पूछा जाए तो किसका इस्तेमाल करना सबसे फायदेमंद है?
जी सर, बरबरी के लिए तो बरबरी ही बेटर है। जी
जैसे यहाँ बिहार में अधिकतर लोग ब्लैक बंगाल के पीछे ये रहते हैं, तो ब्रीडर किसका इस्तेमाल करें?
जी ब्लैक बंगाल के लिए तो अब अभी मेरे ख्याल से जो बेटर है बतीसा बहुत बढ़िया है।
ये जो लंबी वाली है लगभग कितना हाइट होगा सर ये बत्तीसा का?
जी, इसका हाइट पैंतालीस इंच हाइट है इसका।
पैंतालीस इंच हाइट है।
जी,
और कितने कितने दांत में है ये?
ये छह दांत में है सर, दो साल का बच्चा है।
दो साल का बच्चा मात्र है।
जी, इसका वेट पचासी के जी समथिंग है।
पचासी किलो इसका वेट है।
जी
जी हाँ दोस्तों, ये जो देख रहे हैं ये बत्तीसा है। और सबसे अच्छी खासियत है कि अगर क्रॉस ब्रीड पे आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। बच्चे जो हैं वो अगर ब्लैक बंगाल के साथ इसकी मेटिंग करवाते हैं तो बच्चे काफ़ी तंदुरुस्त होंगे। ये देख रहे हैं ब्रीडर की ये खासियत होती है। देखिए ये खंभा जो है और इसको हिला दिया है, ये ये ब्रीडर जो है काफ़ी अग्रेसिव है। ये सब देख रहे हैं एक से एक शानदार क्वालिटी में अभी इनके पास जो है लक्ष्मी जी के पास एक से एक शानदार क्वालिटी में ब्रीडर है। ये सब जो और भी जैसे ये बरबरी है, ये सब कितनी दांत में है सर?
सर ये दो दांत में है, ये अच्छा क्वालिटी दो दांत में है, फुल रॉकेट कान है।
हाँ हाँ हाँ,
ये है से छः दांत में है जी।
ये छह दांत में है।
इसका वेट लगभग में पचपन के जी है जी।
हाँ हाँ
इस दो दांत में पैंतीस के जी के करीब करीब ये है जी।
हाँ हाँ,
वो है सर, वो भी करीब करीब पचास के जी है।
ये इसका ये कितना बरबरी का है?
वो बरबरी का ही है सर जी।
ये कितने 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 दांत में है ये?
सर ये भी छः दांत में है जी
ये भी छह दांत में है, लगभग दो साल के करीब में। दो टोटल अभी लक्ष्मी जी आपके फार्म में कितने ब्रीडर हैं?
जी जी दो साल के आसपास। ब्रीडर मेरे पास लगभग में बारह पीस ब्रीडर है अभी
अगर ये सबसे पहले एक एक करके हम सबके दाम पे आते हैं, चाहे क्योंकि कोई भी किसान अगर सामने से देख रहा होगा तो वो चाहेगा कि कितने कीमत में है, वो जानना चाहेगा।
जी।
तो सबसे पहले ये बत्तीसा जो है आपके पास जो देख रहे हैं, ये लगभग इसकी कितनी कीमत होगी दोस्तों?
जी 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 पैंतीस हजार रुपया इसकी कीमत है सर
तो आप देख रहे हैं कि पहले हम आपको दिखा देना चाहेंगे कि ये इसकी हाइट आप देख लीजिए, लगभग इसकी कीमत पैंतीस हजार है, लेकिन अगर अभी आप आते हैं और इनके पास परचेज करते हैं तो लगभग तीस हजार में ये देंगे। क्या लक्ष्मी जी, ये बातें हैं बरबरी पे, ये जो अभी आपके सामने जो है ये इसका कीमत कितना है?
जी। सर इसका कीमत बीस हजार रुपया है
लगभग मात्र बीस हजार रुपए।
जी। ये दो दांत में है जी।
कि हाँ हाँ, लगभग उम्र कितनी हो रही होगी?
इसकी उम्र लगभग में चौदह महीना जी जी।
चौदह महीना का और बीस हजार रुपए में।
और इसका वेट होगा वही अट्ठाईस के जी।
हाइट कितना होगा लगभग?
हाइट इसका लगभग में होना चाहिए वही पैंतीस इंच होगा
लगभग हाइट जो है ये पैंतीस इंच है।
जी।
देखिए दोस्तों, तो जैसे बहुत सारे लोग कहते हैं कि बरबरी का जो ब्रीडर है वो तीस हजार पैंतीस हजार रुपए में होता है, और ये एकदम बहुत अग्रेसिव है, बहुत अग्रेसिव आप जैसा कि देख रहे हैं,
बहुत एक्टिव ब्रीडर है सर, बहुत ही इस जी। ये दो दांत में अत्यधिक जो है एक्टिव है
और मात्र बीस हजार रुपए में।
जी
तो कोई भी अगर बिहार के किसान, खास करके वैशाली जिले के अगर कोई होंगे और लेना चाहेंगे तो संपर्क कर सकते हैं लक्ष्मी जी से। इनका नंबर स्क्रीन पे दिया गया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरे पते के साथ इनका मोबाइल नंबर दिया गया है। आप यहाँ आके फॉर्म विजिट करके इनसे चीज़ों को समझ सकते हैं। इधर जो देख रहे हैं सर, ये पकड़े हुए हैं, ये भी काफ़ी अग्रेसिव ब्रीडर है।
जी।
इसका कितना कीमत है?
सर इसका कीमत बाईस हजार रुपया है जी।
इसका बाईस हजार रुपये।
इसका वेट वही पचपन के जी के करीब करीब जी
हाँ, काफी तंदुरुस्त और काफी अग्रेसिव, सबसे अग्रेसिव ये दिख रहा है।
जी।
लगभग वेट कितना बताया सर इसको, इसका आपने?
इसका वेट पचास से पचपन के जी होगा सर जी।
पचास से पचपन के जी। चार दांत में है दोस्तों और लगभग पचास से पचपन के जी इसका वेट होगा। आप पहले देख लीजिए, काफी अग्रेसिव ब्रीडर है। फार्म में जो है एक से एक इनके फार्म में ब्रीडर है। अभी देख रहे हैं कितना जबरदस्ती इसको पकड़ा गया, तभी ये काफी मुश्किल से इसको पकड़ा गया है। लगभग बाईस हजार रुपये इसकी कीमत ये बता रहे हैं। आप यहाँ आकर चीज़ों को अच्छे तरीके से समझ सकते हैं, क्योंकि एक वीडियो में सब कुछ बता पाना संभव नहीं हो पाता है। वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, लोग देखना भी पसंद नहीं करते हैं। ब्लैक बंगाल बकरी का पालन किए हुए हैं तो ब्रीडर यहाँ से आप ले सकते हैं, आकर लक्ष्मी जी से मिल सकते हैं। सर ये जो सामने ब्लैक वाला देख रहे हैं इसके बारे में बताइए।
जी ये बिट्टल और सिरोही का क्रॉस ब्रीड में है।
हाँ हाँ,
इसका इसका भी बीस हजार है। ये काफी एक्टिव है जी, अत्यधिक एक्टिव है जी।
काफी एक्टिव है वो तो दिख रहा है, वो तो ये खंभा जो है ये बांधा गया था और खंभा को हिला दिया है।
जी जी पूरा कम जी।
लगभग इसकी कीमत क्या होगी सर?
इसका कीमत तो सर इसका भी बाईस हजार रुपया कीमत है, है ना, बीस हजार तक दे देंगे
बीस हजार रुपए में ये मिल जाएगा।
जी।
कितने दांत में होगी सर?
सर ये दांत छह दांत में है जी।
छह दांत में है। और उधर देख रहे हैं साइड में वो खसी है क्या है, वो क्या है?
जी
ब्रीड ब्रीडर है।
हाँ, वो भी ब्रीडर है जी।
वो सामने सर एक व्हाइट वाला जो देख रहे हैं उसके बारे में बताइए।
सर वो बरबरी का ही है सर जी, वो बारह हजार में दे देंगे जी।
वो बरबरी का ही है, वो बारह हजार में दे देंगे।
उसके बगल में है, वो भी बारह हजार में दे देंगे, दस हजार में वो जी जी, वो भी दस हजार में दे देंगे।
जो लाल वाली है वो भी क्रॉस ब्रीड में है। हाँ हाँ, ये जो सर ये जो छोटा देख रहे हैं ये इसके इसके बारे में बताइए।
और छोटा बच्चा जी, ये भी ये है जो अभी अदंत है, है ना, ये भी बहुत अच्छा अभी से भी एक्टिव है, अभी भी पाल देती है लेकिन नहीं खिलाते इससे पाल जी।
हाँ हाँ हम्म हम्म हम्म
और ये काफी जो है से विकास, बहुत ज्यादा विकास हो रहा है जी।
और तंदुरुस्त भी काफी है।
ये जो है ये बारह हजार में दे देंगे जी, बहुत बढ़िया है, रॉकेट कान है उसका।
ये बारह हजार में दे देंगे। बिल्कुल दोस्तों, ये जो देख रहे हैं ये मात्र बारह हजार में आपको मिलेगा, एकदम प्योर ब्रीड में है और बारह हजार में ये आपको मिलेगा।
दस हजार जी, दस हजार में दे देंगे, बारह हजार दाम उसका। और है सर जी, ये भी है मेरे पास और काफी है, तो वीडियो लंबा हो जाएगा दिखाएंगे तो जी।
हाँ बताइए। हाँ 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 हाँ,
ये भी है
ये जो उसमें दो है, एक उजला वाला है और एक उधर वो है।
जी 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 जी, उसका दस हजार रुपया है, बढ़िया
मैं पकड़ लेता हूँ। ये जो है इसका कितना है? ये
ये भी एक्टिव है सर, ये दस हजार में दे देंगे सर जी।
ये दस हजार में दे देंगे इसको।
ओरिजिनल ब्रीड है, रॉकेट कान है जी
हम्म बिल्कुल दोस्तों, ये देख सकते हैं। अगर जिन किन्हीं के पास पैसे की दिक्कत है तो वो छोटे बच्चे ले जाके भी उसको खिला पिला के और ब्रीडर का इस्तेमाल कर सकते हैं।
जी। और भी है सर, ये नहीं देखा, ये भी है जी जी
ये सब जो है छोटा छोटा सब ब्रीडर ही है। लगभग संख्या हमको लगता है पंद्रह के आसपास आपके पास ब्रीडर की होगी।
जी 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 जी
कुछ छोटे हैं कुछ बड़े हैं।
जी
लेने का क्या प्रोसेस है अगर कोई लेना चाहे, क्योंकि आप ये जो वीडियो देख रहे हैं देश के अलग अलग हिस्सों से लक्ष्मी जी आपको देख रहे हैं, तो लेने का क्या प्रोसेस है?
जी। प्रोसेस वो हमसे आके मिले, कॉल करे जी, कॉल करके मेरे फार्म पे आए मिल जाएगा।
हाँ
यहाँ से भी दे सकते हैं, डिलीवरी करा सकते हैं यहाँ से भी,
हाँ हाँ, कहाँ तक बकरियों को आप भेज सकते हैं, कहाँ तक डिलीवरी दे सकते हैं?
पूरा इंडिया में कहीं भी दे सकते हैं जी जी।
ऑल इंडिया डिलीवरी आप दे सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद सर समय देने के लिए और जानकारी देने के लिए।
Thank you very much sir.
दोस्तों आप कि ये जो बारह है कंप्लीट रूप से इन्होंने बर्बरी और जो अलग अलग बीटल वगैरह का है, उधर बतीसा का भी था, वो सब ब्रीडर का ये अलग बाड़ा बना के इन्होंने रखा हुआ है। और काफ़ी संख्या में इनके पास बकरियां भी हैं। एक वीडियो उसका आ चुका है, आप देखे भी होंगे। तो कंप्लीट रूप से जो है ये फार्म जो है वैशाली, बिहार के वैशाली जिले में है, चौधरी गोट फार्म के नाम से है। राकेश जी हैं, उनके ये छोटे भाई हैं। फार्म का सारा देख रेख इन्हें के जिम्मे रहता है। दोस्तों आशा है ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.